जैए श्रादे मित्रो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल धनू की दुनिया में बात करेंगे दनुराशी वाले जातको के 8 जनवरी 2020 के दैनिक राशी फल के बारे में पित्रो वीडियो को अंते तक देखेगा वीडियो के अंत में शुबंक और शुबरंग ये दोनों बताए गए हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो की सुरुआत करते हैं चलिए दोस्तो आज किस वीडियो की सुरुआत करते हैं आज के सुविचार से कागच अपने नसीब से उड़ता है पर कागच की बनी पतंग अपने काबिलियत से इसलिए नसीब के भरों से मत बैठो काबिल बनो तरक्की तो जख मारके तुम्हारे पीछे आएगी चली दोस्तो जानते हैं आज के पंचांग के बारे में दिनांक 8 जनवरी 2021 है तिथी दश्मी है जो रात्री के 9 बच के 41 मिनट तक रहेगी नक्छतर श्वाती है दोपैर के 2 बच के 13 मिनट तक रहने वाली है पक्ष कृष्ण पक्ष चल रहा है दिन शुक्रवार रहेगा सुर्योदैस 7 बच के 15 मिनट पे होगा सुर्यास त 5 बच के 40 मिनट पे दोस्तो चंद्र राशी तुला है जो अगले दिन के सुबह के 6 बच के 58 मिनट तक रहेगी रितू शिशिर चल रही है दिन काल 10 गंटे 25 मिनट 14 सकंड का होने वाला है मासमान्त मार्ग शीर से मासपुन चानते हैं आज के शुब समय और आशुब समय के बारे में शुब समय यानि की अभी जीत महुर्द दोपहर के 12 बच के 6 मिनट से सुरू होगा और दोपहर के 12 बच के 49 मिनट पे समाप्त हो जाएगा आशुब समय यानि की दोश्ट महुर्द सुबह के 9 बच के 20 मिनट से सु समाप्त होगा वही दूसरा दोपहर के 12.40 मिनट से सुरू होगा और दोपहर के 12.40 मिनट से सुरू होगा और दोपहर के 12.40 मिनट से सुरू होगा और दोपहर के 12.27 मिनट पे समाप्त हो जाएगा मित्रो दिशाशूल पश्चिम रहेगा तो मित्रो ये था आज का पंशांग जानते हैं आपके दिन के बारे में संचिप्त में फिर बात करेंगे पूरी विस्तार से दोस्तो स्वास्त अच्छा रहेगा आर्थी के जीवन अच्छा नहीं रहेगा प्रेम शमंद सामाने से अच्छा है वेवशाय की बात करें तो दिन सामाने है वेवाहिक जीवन सामाने से अच्छा रहने वाला है आईए बात कर लेते हैं आपके दिन के बारे में पूरे विस्तार से दोस्तों आपका व्यक्तित्व आज इत्र की तरह महकने वाला है और सब को आकरशित भी करेगा दिन चड़ने पर आर्थिक सुधार भी देखने को मिलेगा आपका मजाकिया स्वभाव जो है समाजी के मेल जोल की जगहों पर आपकी लोकपिरता बढ़ाने में कारगार साबित होगी आपके इमांदार और जिंदा दिली प्यार में जादू करने की ताकत है जरूत के वक्त तेजी और होसियारी से काम करने की आपकी जो छमता है आपको लोगों की प्रशंशा का पात्र बना देगी अपने किस मित्र के साथ आज समय बिता सकते हैं लेकिन इस दरान आप सराब का सेवन करने से बचिए नहीं तो समय की बरबादी होगी और खुद की भी कि आपको पता है कि आपका जीवन साथी वाकई आपके लिए फरिस्ते जैसा है उन पर गौर करिये यह बात आपको खुद बखुद दिखाई दे जाएगी मित्रो शुभ अंग पांच रहेगा शुभ रंग भूरा और स्लेटी है तो मित्रो ये था अचकापका राशी फल उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी अच्छी लगी तो लाइक कर दीजे हमारे यूट्यूब चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो मित्रो चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा तो चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहिए मुस्कुराते रहिए आसपास सफाई रखिए घरवालों का खायाल रखिए साथी साथ अपना भी खायाल रखिए आज का दिन आपका मंगल मैं बीते शुब बीते अच्छा बीते यही कामना करते हैं जय शरादे जय भोले नात